नमस्कार दोस्तों, हम कर रहे हैं फ्लूइड मैकेनिक्स का Bernoulli equation का application venturimeter. Bernoulli equation दोस्तों इनकम्प्रेसिबल फ्लूइड के लिए एप्लीकेबल है, incompressible non viscous irrotational flow के लिए। हालाँकि रोटेशनल फ्लो में भी एक स्ट्रीम लाइन पे आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। क्वेश्चन है, a venturimeter of a 125 mm diameter inlet reduces to a 50 mm throat. The gauge fluid used is mercury. Mercury has a specific gravity of 13.6. It means 13.6 into 1000 is the density of mercury. 1000 is the density of water, and the gas height is 250 mm. Determine the flow rate of water through the venturimeter. ऐसा कुछ होता है दोस्तों Venturimeter, इस तरीके से। यहाँ पे एक हमारा मैनोमीटर लगा हुआ है दोस्तों, ये हमारा वन, ये 125 five M M diameter inlet side, और थ्रोट ये दोस्तों कम होते होते थ्रोट पे 50 एम एम डायमीटर है। और ये जो कम होने वाला ये जो लेंथ है, ये वाली लेंथ है जो, ये वाली दोस्तों जो लेंथ है वो इस लेंथ से कम है, ये वाली लेंथ ज़्यादा होती है क्योंकि ताकि फ्लो सेपरेट ना हो दोस्तों और इजीली स्मूथली वो यहाँ पे एडीज ना बने दोस्तों, इजीली स्मूथली फ्लो बना रहे, क्योंकि ये डायमीटर बढ़ने में हमारे जो लॉसेज होते हैं वो एडीज फॉर्म हो जाती है यहाँ पे, या फ्लो रिवर्स होने लगता है या थोड़ी एनर्जी खो देता है अपनी, तो स्मूथ रहे दोस्तों, इसलिए यहाँ पे ये वाली लेंथ ज़्यादा रखते हैं और ये वाली लेंथ कम रखते हैं, मतलब कि कन्वर्जिंग सेक्शन छोटा रहता है और डाइवर्जिंग सेक्शन बड़ा रहता है Venturimeter का। कहीं कहीं पे ये भी पूछा जाता है। और दोस्तों ये जो मैनोमीटर लगा हुआ है इसके अंदर मैनोमेट्रिक फ्लूइड है मरकरी और इसकी एक हाइट है एच जी। ये वाली जो मैं लेंथ कह रहा हूँ दोस्तों, ये डाइवर्जिंग सेक्शन की जो लेंथ है वो थोड़ी ज़्यादा रहती है। आइए Bernoulli equation दोस्तों अप्लाई करते हैं। <clears throat> V one square by two G plus P one by rho g plus Z one equal to V two square by two G, यही कॉरस्पॉन्डिंग टू में टर्म। जेड तो दोस्तों ऐसा कुछ है नहीं, इसी हाइट पे है, ये सेम हाइट पे है, डेटम हाइट सेम है, इसलिए जेड जीरो हो गया। और यहाँ से दोस्तों अगर मैं वेलोसिटी को discharge बना लूँ, Q equal to area into velocity होता है, तो velocity equal to Q upon area, तो वेलोसिटी स्क्वायर है तो Q अपॉन एरिया दोस्तों।
plus P one by rho g और क्यू दोस्तों कांस्टेंट है, Q equal to A one V one equal to A two V two, क्योंकि जितना फ्लो अंदर आ रहा है उतना ही बाहर ही जा रहा है और ये इनकम्प्रेसिबल है, यानी डेंसिटी में कोई चेंज नहीं हो रहा दोस्तों फ्लूइड के। इनकम्प्रेसिबल फ्लूइड होने का मतलब है डेंसिटी में कोई चेंज ना होना। तो यहाँ से दोस्तों हमें मिल जाएगा Q equal to A two under root two P one minus P two by rho upon one minus A two square by A one square, यानी एरिया का रेशियो भी थ्रोट वाला ऊपर, तभी तो वन में से माइनस करेंगे तो कुछ प्लस क्वांटिटी रहेगी, तो इसलिए कम वाला एरिया ऊपर है, ऐसे भी आप ध्यान रख सकते हैं। और जैसे ही आप डिवाइड करके माइनस करेंगे, अगर माइनस आ गया यानी कि आपने उल्टा कर दिया दोस्तों, हमेशा प्लस आएगा क्योंकि अंडर रूट में माइनस हो जाएगा तो फिर कॉम्प्लेक्स नंबर बन जाएगा। यह है दोस्तों हमारा, जैसा कि हमने ऊपर बनाया था 125 mm, 50 mm, ये हाइट एक्स है। और यहाँ पे दोस्तों जो एच हम निकाल लें इसको, अगर X into density of manometric fluid मान लो यहाँ पे mercury upon rho minus one, और अगर दोस्तों यहाँ पे तो जो फ्लूइड बह रहा है पानी है वो, उसकी डेंसिटी कम है तो नीचे आया है, मान लो ये जो मैनोमेट्रिक फ्लूइड है उसके, उसकी डेंसिटी पानी से भी कम होता, जो बह रहा है फ्लूइड उससे भी कम होता, तो इसका उल्टा कर देते दोस्तों, मतलब one minus one minus density of manometric fluid upon density of flowing fluid, ऐसा कर देते ताकि ये वैल्यू वही रहे, नहीं तो फिर बदल जाएगा। या फिर आप ऐसे कह सकते हैं कि इसका दोस्तों हम मॉड लेंगे, इसका मॉड लेंगे, इसका माइनस भी बनेगा तो भी हम प्लस ही लेंगे इसको। तो क्यू हमारा आ गया दोस्तों A two under root two G H. ये ऊपर वाली पूरी क्वांटिटी को हमने टू जी एच से रिप्लेस कर दिया, एच मैंने ऊपर आपको बताया ही क्या है, नीचे one minus A two square by A one square, या यहाँ पे आप कह सकते हैं डायमीटर की पावर फोर अपॉन डायमीटर की power four, diameter of two यानी डायमीटर ऑफ थ्रोट डायमीटर की power four upon inlet diameter की पावर फोर, और ये करने के बाद एक में से घटा देना है। ये 250 फिफ्टी एम एम दिया हुआ है दोस्तों, यानी कि 0.25 मीटर और 13.6 अपॉन, और मैनोमेट्रिक फ्लूइड अपना वाटर है उसकी स्पेसिफिक ग्रेविटी वन होती है, वन अपॉन माइनस वन, तो यानी twelve point, twelve point six आ जाएगा दोस्तों ये, zero point two five into twelve point six.
वैल्यू रख देते हैं दोस्तों हम लोग। Two into nine point eight one into zero point two five into twelve point six upon one minus fifty by one twenty five की पावर फोर, डायमीटर की पावर फोर कर दिया दोस्तों मैंने। इससे हमारा उत्तर आ गया। ये तिरसठ है करीब अट्ठू अट्ठू चौंसठ होता है, करीब आठ मीटर पर सेकेंड आपकी दोस्तों वेलोसिटी है। और ये जो है हमारा, ये discharge आया है मीटर क्यूब पर सेकेंड में। Ten to power minus three metre cube per second. दोस्तों एक मीटर क्यूब में होता है एक हज़ार लीटर। इसको अगर एक हज़ार से हम गुणा करेंगे तो हमें आ जाएगा पंद्रह दशमलव छः लीटर पर सेकेंड। पंद्रह लीटर की बाल्टी एक सेकंड में भर देगा, इतना फ्लो है दोस्तों। इस प्रकार आप समझेंगे तो लीटर में हम ज़्यादा अच्छा समझ पाते हैं। मगर दोस्तों ये Venturimeter कुछ लॉसेज होंगे थोड़े बहुत, तो सी डी एक कोफिशिएंट ऑफ discharge है, इसकी वैल्यू जीरो पॉइंट एट से लेकर जीरो पॉइंट नाइन इस तरीके से रहती है दोस्तों। और इसकी वैल्यू अगर रेनॉल्ड नंबर ज़्यादा है तो इसकी अच्छी वैल्यू आती है दोस्तों। रेनॉल्ड नंबर है यहाँ पे और यहाँ पे सी डी की वैल्यू है। इस तरीके से ग्राफ बनता है इसका, यानी अगर रेनॉल्ड नंबर अच्छा है तो सी डी की वैल्यू भी अच्छी आती है, ज़्यादा रहती है zero point eight nine eight, zero point nine nine इस तरीके से। और अगर दोस्तों ये हमारा फार्मूला था, एक बार फिर लिख के हम रिवाइज कर ले। ये टू जी एच हमारा आया था two P one minus P two by rho से, और एच जो था X rho M by rho minus one से है दोस्तों। बड़ा ही प्यारा फार्मूला है ये, आपको अवश्य ही काम आएगा। अगर दोस्तों ए टू को इधर ले आए तो यही वेलोसिटी है, वेलोसिटी एट थ्रोट, समझ गए। अगर वेलोसिटी निकालना रहे तो भी ये वेलोसिटी एट थ्रोट है। अगर इसको निकालें अंडर रूट सिक्सटी थ्री जो आया था वही आएगा दोस्तों, अंडर रूट सिक्स करीब आठ metre per second, seven point nine six metre per second. अगर हम रेनॉल्ड नंबर निकालें दोस्तों, रेनॉल्ड नंबर होता है rho V D by mu. Mu मान लीजिए ten to power minus three pascal second ले लें, डेंसिटी अगर वाटर ले लें थाउजेंड के जी पर मीटर क्यूब, तो हमारा रेनॉल्ड नंबर बन जाएगा। थ्रोट पे अगर निकालें दोस्तों, क्योंकि थ्रोट की वेलोसिटी हमने निकाली है ना अभी करीब आठ मीटर पर सेकेंड, तो ये हमारा रेनॉल्ड नंबर बहुत ज़्यादा आया दोस्तों, वेरी वेरी हाई, यानी सी डी की वैल्यू भी काफ़ी अच्छी होगी। दोस्तों रेनॉल्ड नंबर अगर 2000 से कम है तो लेमिनार फ्लो कहलाता है, और 4000 से ज़्यादा है तो टर्बुलेंट फ्लो कहलाता है पाइप के अंदर। और हमारा ये वाला जो रेनॉल्ड नंबर आया ये तो बहुत ही ज़्यादा आया है, करीब चार लाख, हाईली टर्बुलेंट फ्लो।
ठीक है दोस्तों, एक बार फिर से Venturimeter का फॉर्मूला लिख लेते हैं हम। A two under root two g h upon one minus A two by A one का होल स्क्वायर और under root two g h यहाँ से आया था दोस्तों, यहाँ पे जो एच है वो आप जान ही रहे हैं। X rho m by rho minus one और Q equal to A one V two equal to A two V two होता है। ये कंटिन्यूटी इक्वेशन आया है, क्योंकि इनकम्प्रेसिबल फ्लो है, इसलिए डेंसिटी कट गया है। कंप्रेसिबल होता तो दोनों तरफ़ डेंसिटी भी आता कंटिन्यूटी इक्वेशन में। धन्यवाद दोस्तों, हमने देखा Venturimeter रेनॉल्ड नंबर वगैरह। धन्यवाद।